Hello and welcome to the ExtraClass English. आज हम करने वाले हैं आपका chapter Journey to the End of the Earth by Tishani Doshi. So आज जो हम कवर करेंगे Journey to the End of the Earth chapter, इसमें हम देखेंगे उनका एक्सपीरियंस जब वो गई थी एक रशियन रिसर्च शिप पे टू एंटार्क्टिका। वहाँ जाके उनका क्या एक्सपीरियंस रहा, कैसे उन्होंने अपनी जर्नी को ट्रैवल किया, वहाँ जाके जो मेन प्रोग्राम जिसका वो पार्ट थी students on the ice programme, उन्होंने वहाँ जाके क्या सीखा, उसके बारे में क्या देखा, ये सारी चीज़ें हम यहाँ पे स्टडी करेंगे। सो, तिशानी बताती है कि उन्होंने एंटार्क्टिका के लिए ये जो जर्नी थी 13.09 डिग्री नॉर्थ ऑफ इक्वेटर मद्रास से शुरू करी एंड किस में उन्होंने करी है, अकादमिक शोकालिस्की जो कि एक रशियन वेसल या रशियन शिप थी, उसमें उन्होंने ये जो जर्नी थी वो अपनी करी। अब ये जो 100 आवर्स की जर्नी थी इसका कॉम्बिनेशन क्या था, कभी कार से उन्होंने ट्रैवल किया, कभी प्लेन से, कभी शिप से, इस तरह से उन्होंने ये जो जर्नी थी वो कंप्लीट करी। अब ये बताती हैं फाइनली जब ये एंटार्क्टिका पहुंचती हैं तो इतना ज़्यादा पीसफुल लगता है, इतना ज़्यादा सीरीन लगता है कि ऐसा लगता है कि इतना सारा जो अभी तक उनको टेंशन थी, जब तो हेक्टिक था, वो सारी की सारी चीज़ें अब बिल्कुल काम डाउन हो चुकी हैं, क्योंकि जो लैंडस्केप था वो प्योर वाइट था। अब एंटार्क्टिका में है क्या, आइस है, है ना, तो आइस शीट्स को देखकर और उस प्योर वाइट लैंडस्केप को देखकर उन्हें काफ़ी ज़्यादा शांति मिली, क्योंकि वो इतने टाइम से ट्रैवल कर रही थी। सो, अब इसका फर्स्ट पार्ट देखते हैं, दैट इज हिस्ट्री। तो उसमें क्या बताते हैं, let's see. So what if अगर मैं आपको ये बोलूं कि जिस तरह से आप आज वर्ल्ड मैप को इमेजिन करते हो या अर्थ को इमेजिन करते हो वो वैसी नहीं थी। अगर मैं आपको कहूँ कि ये जितने भी कॉन्टिनेंट्स हैं दे वर स्टक टुगेदर, वो एक साथ थे and they formed a super continent. So according to a theory and बहुत ही अर्ली एजेस में ऐसा माना गया था दैट देयर एग्जिस्टेड पैंजिया। अब ये जो पैंजिया था ये धीरे-धीरे ड्रिफ्ट होने लगा, धीरे-धीरे जो कॉन्टिनेंट्स थे वो ब्रेक होने लगे and Laurasia and Gondwana land were formed. ठीक है, अब ये दोनों जब फॉर्म हो गए तो इस तरीके से जो कंट्रीज हैं ये सारी चीज़ें जो है ये सब डिस्ट्रीब्यूट हो गई। तो अभी भी अगर आप इसको सर्च करोगे, अभी भी आप देखोगे बहुत सारे ऐसे कॉन्टिनेंट्स हैं जो कि एक जिग्सॉ पजल की तरह लगते हैं। जब आप उनको एक साथ प्लेस करने की कोशिश करोगे तो दिखेगा वो एग्जैक्टली फिट होते हैं। तो this is an example, this is a way of believing that actually में पैंजिया वाज देयर, एक सुपर कॉन्टिनेंट था। अब मैं ये आपको यहाँ पे इसलिए बता रही हूँ बिकॉज आपकी बुक में भी ये गिवन है कि किस तरह से गोंडवाना लैंड पहले था, कैसे पहले अंटार्कटिका था एंड अब कैसा हो चुका है। तो यहाँ पे तिशानी बताती है हमें कि किस तरह से जो डिफरेंट डिफरेंट लोग हैं उन लोगों के डिफरेंट ओपिनियन थे। जैसे कि related to Pangaea. And in fact ये भी था कि उस टाइम पे जो क्लाइमेट था, बहुत पहले अर्ली एजेस में जो क्लाइमेट था वो वार्मर था एंड बहुत ही variety of flora and fauna exist करती थी। एंड ये सब तब था जब ह्यूमन रेस अभी तक अर्थ पे नहीं आई थी। तो ये सारी बातें प्रायर टू दैट थी। अब उसके बाद जब ये बताती है, ये कहती है कि जब आप अब अंटार्कटिका जाओगे तो वो आपके लिए एक परफेक्ट प्लेस है इस अर्थ के प्रेजेंट को समझने के लिए, पास्ट को समझने के लिए और फ्यूचर को समझने के लिए। क्यों? क्योंकि जब आप देखोगे किस तरह से जो ग्लेशियर्स हैं वो रिट्रीट हो रहे हैं, आइस शीट्स हैं वो मेल्ट हो रही हैं, तो आपको कहीं ना कहीं ये रियलाइजेशन होगा कि पहले ये कैसे स्टिल होंगे। प्रेजेंट में तो आप देख ही सकते हो किस तरह से वो मेल्ट हो रहे हैं एंड फ्यूचर में यू कैन डिसाइड कि जिस तरह से ग्लोबल वार्मिंग बढ़ती जा रही है, ये जो ग्लेशियर्स हैं, ये जो आइस शीट्स हैं, किस तरह से मेल्ट हो जाएंगी। तो इसीलिए ये कहती है एंटार्क्टिका एक ऐसी जगह है, एक ऐसी परफेक्ट प्लेस है जहाँ पे आप स्टडी कर सकते हो अर्थ के प्रेजेंट को भी, अर्थ के पास्ट को भी और अर्थ के फ्यूचर को भी। तो अब यहाँ पे नेक्स्ट वो बताती हैं ह्यूमन इम्पैक्ट को। सो ह्यूमन इम्पैक्ट की अगर बात करें तो तिशानी दोशी बताती हैं कि किस तरह से जो ये रैपिड इंक्रीज हो रहा है ह्यूमन पॉपुलेशन का, इसकी वजह से जो हमारी रिसोर्सेज हैं उन पे कितना स्ट्रेस पड़ रहा है। एंड ये बात तो ऑब्वियस है कि रिसोर्सेज उस तरह से नहीं बढ़ रही, लिमिटेड रिसोर्सेज है हमारे पास और पॉपुलेशन बहुत ही ज़्यादा रैपिडली इंक्रीज हो रही है। दैट मीन्स सब तक तो वो ना पहुंच पा रही है एंड हम अपनी एनवायरनमेंट को एक्सप्लॉइट भी कर रहे हैं। अपार्ट फ्रॉम दैट जो हम फॉसिल फ्यूल्स को बर्न करते हैं उसकी वजह से कहीं ना कहीं हमारी जो अर्थ है उस पर कार्बन डाइऑक्साइड का जो ब्लैंकेट है वो पूरी तरीके से फैल जाता है, जिसकी वजह से हम देखते हैं कहीं ना कहीं जो हमारा टेम्परेचर है बहुत ज़्यादा वार्म होता जा रहा है, यानी कि जो ग्लोबल टेम्परेचर है उसमें एवरेजली देखें तो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हुआ है। तो इन सारी एक्टिविटीज़ की वजह से कहीं ना कहीं इनका जो इम्पैक्ट है वो देखा जा सकता है in a place like Antarctica. वहाँ जाके हम इन सब चीज़ों का जो इम्पैक्ट है वो अच्छी तरह से देख सकते हैं। फर्दर हमें बताती है वो कि कैसे अंटार्कटिका एक प्रिस्टीन जगह है, मतलब अभी एक ऐसी जगह है जो बिल्कुल अनटच्ड है, एक होली जगह है। क्यों? क्योंकि ये एक अकेली ऐसी जगह बची है जहाँ पे ह्यूमन बीइंग जो है वो सस्टेन नहीं कर पाते, चाहे आप इसके एक्सट्रीम टेम्परेचर की वजह से कहो, एंड इसी की वजह से शायद ये बाकी सारी जगहों से डिफरेंट है। अब वो बताती हैं स्टूडेंट्स ऑन आइस प्रोग्राम के बारे में जहाँ पे वो गई थी। अब ये स्टूडेंट्स ऑन आइस प्रोग्राम एक एजुकेशनल ट्रिप है जिस पे इन्होंने बेसिकली पार्ट लिया था एंड तभी ये अंटार्कटिका आए। अब वो क्या है, उसका मेन एम क्या है एंड वो लोग क्या करते हैं, ये वो हमें यहाँ पे बताती हैं। लेट्स सी क्या है वो। सो, जिस प्रोग्राम पे तिशानी दोशी गई थी, जिस एजुकेशनल ट्रिप पे वो गई थी, That was called Students on Ice program. अब ये जो प्रोग्राम है ये किसने हेड किया था? Geoff Green, who was a Canadian. And इसका मेन एम क्या है? इसका एम है कि हाई स्कूल के जो स्टूडेंट्स हैं उनको लेकर जाना ऑन दीज ट्रिप्स, इन एजुकेशनल ट्रिप्स पे, ताकि जब वो इन जगहों पे जाएं तो वो देखें कि किस तरीके से हमारी ह्यूमन एक्टिविटीज़ अर्थ को क्या हार्म पहुंचाती हैं एंड कितना अभी तक हार्म उन्हें पहुंचा हम चुके हैं। अपार्ट फ्रॉम दैट, इससे ताकि बेटर अंडरस्टैंडिंग हो सके हमारे प्लैनेट की, ये जो एम है इस स्टूडेंट्स ऑन आइस प्रोग्राम का है। तो जो जियोफ ग्रीन है जो इसको हेड करते हैं, उनका मानना ये है कि जो सेलिब्रिटीज़ वगैरह हैं वो लोग इन सब प्रोग्राम्स पे ले जाने के बिल्कुल भी लायक नहीं है या उनको ले जाने का कोई फ़ायदा नहीं है। क्यों? क्योंकि now they are retired and उनको अपनी लाइफ में जो कुछ चाहिए था दे हैव अकम्प्लिश्ड। लेकिन अगर हम बात करते हैं हाई स्कूल स्टूडेंट्स की, तो ये लोग फ्यूचर पॉलिसी मेकर्स हैं। ये लोग यहाँ से जितनी भी इंफॉर्मेशन है उसको ग्रास्प करेंगे, एब्जॉर्ब करेंगे एंड जो भी एक्ट करेंगे अकॉर्डिंगली, जो भी आगे जाके पॉलिसीज़ बनाएंगे, जो भी प्लान्स बनाएंगे, वो इन सब चीज़ों को देखकर, इन सब चीज़ों को ध्यान में रखकर ही बनाएंगे। अपार्ट फ्रॉम दैट वो ये भी कहते हैं कि ऐसा कोई भी इंसान नहीं है जो कि इस तरह की ट्रिप्स पे गया हो, जो साउथ पोल या इन जगहों पे गया हो एंड यहाँ पे जाके वो कभी टच ना हुआ हो या कभी उसको ये फील ना हुआ हो ग्लेशियर्स को रिट्रीट करते हुए देख के, आइस शीट्स को मेल्ट होते हुए देख के कि किस तरह से हम लोग इस अर्थ को, इस प्लैनेट को हार्म पहुँचा रहे हैं। सो ये कहती हैं ये जो प्रोग्राम है ये इसीलिए सक्सेसफुल है क्योंकि कभी भी घर में कंफर्टेबली बैठ के इन प्लेसेस जहाँ पे एसी है, जहाँ पे हमें हर एक चीज़ बिल्कुल आसानी से मिल जाती है, इस चीज़ को समझना बहुत मुश्किल है कि ये जो वर्ल्ड है हमारी तो यहाँ डेवलपमेंट हो रही है, लेकिन उसके साथ साथ हम इन्वायरमेंट को कितना डिप्लीट करते जा रहे हैं, कितना हार्म करते जा रहे हैं, ये हम एक रूम में बैठ के नहीं समझ सकते। इसीलिए ये जो प्रोग्राम है वो सक्सेसफुल है क्योंकि ये बच्चों को लेकर जाता है to the ends of the world, उन जगहों पे, उन जगहों पे जहाँ पे अभी तक लोग जाते नहीं हैं, जहाँ पे हमारी ह्यूमन एक्टिविटीज़ का जो इम्पैक्ट है वो साफ नज़र आता है। तो ये ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदेमंद है and that is why it is successful. इसीलिए वो कहती हैं एंटार्क्टिका ऐसी जगह है जहाँ पे आप देख सकते हो अर्थ के फ्यूचर को, अर्थ के प्रेजेंट को और अर्थ के पास्ट को भी। देन वो यहाँ पे एक छोटा सा एग्जाम्पल बताती हैं माइक्रोस्कोपिक फाइटोप्लैंक्टन का। अब यहाँ पे इसके थ्रू वो क्या कहना चाहती हैं, सबसे पहले वो ये समझते हैं। तो वो कहती हैं कि किस तरह से एंटार्क्टिका जैसी जगह पे हमें ये भी समझ आ जाता है कि एक छोटी सी छोटी एक्टिविटी का जो रिजल्ट है वो कितना बड़ा हो सकता है। अब कैसे? जो माइक्रोस्कोपिक फाइटोप्लैंक्टन है दे आल्सो नीड सनलाइट, ठीक है, एंड खाना बनाते हैं, फोटोसिंथेसिस होता है, ये सारी की सारी चीज़ें होती हैं and they basically nourish and food provide करते हैं पूरे के पूरे सदर्न ओशन को, ठीक है।
अगर सनलाइट इन तक नहीं पहुंच पाएगी, if they can not produce, उससे क्या होगा? जितनी भी एक्वेटिक लाइफ है वो इफेक्ट होगी एंड एज अ रिजल्ट जब एक्वेटिक लाइफ इम्पैक्ट होगी तो हमारी लाइफ भी इम्पैक्ट होगी। एंड इस तरीके से अगर एक छोटा सा चेंज भी अगर आ जाता है, अगर एक छोटा सा भी चेंज हम लेकर आते हैं, थोड़ी सी भी अगर हम टैम्पर करते हैं अपने इस अर्थ के जो बैलेंस है उसके साथ, उसकी वजह से पूरा का पूरा जो इकोसिस्टम है वो डिसबैलेंस हो जाता है। एंड ये छोटी-छोटी चीज़ें हम देख सकते हैं अपने आप if we take part in such programs, जैसे कि ये students on ice program given है। सो, अब आते हैं इसके लास्ट पार्ट पे जो कि है walk on the ocean. So अब तिशानी कहती है कि now they actually walked on the ocean. अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि उनकी जो शिप थी वो स्टक हो गई between the Tadpole Island and peninsula, तो वो उनको फर्दर नॉर्थ में जाने के लिए एक तरीके से रोक रही थी। तो इन लोगों ने डिसाइड किया पहले वो उतर के वो यहाँ पे चलेंगे, so they move and go. तो जैसे ही वो उतरे एंड जैसे ही उन्होंने फीट नीचे रखे तो उनको इस बात का रियलाइजेशन हुआ कि उनके नीचे कितनी थिक आइस शीट है एंड उसके नीचे कितना सॉल्टी वाटर भी है। एंड अपार्ट फ्रॉम दैट उनको एकदम से ये सारी चीज़ें रियलाइज़ हुई कि किस तरह से एक दिन का जो डिफरेंस है वो कितने सारे डिफरेंट डिफरेंट एक्सपीरियंसेस दे सकता है, जैसे कि इनको यहाँ पे एक्सपीरियंस हुए। यहाँ पे ये सोच के कि यहाँ पे सील्स भी है, यहाँ पे अपनी एक अलग इकोसिस्टम है, ये जगह कितनी सीरीन है, ये जगह कितनी अलग है, इन पे यहाँ पे चल के इनको ये सारी चीज़ें रियलाइज़ हुई। एंड थोड़े टाइम बाद जब इन्हें अपने घर जाना होगा तो उनके लिए वो पूरा एक्सपीरियंस कितना ही डिफरेंट होगा अगर वो इससे कंपेयर करें तो। ये सारी चीज़ें जो है इनको यहाँ पे रियलाइज़ हुई। तो ये कहती है कि इतने सारे टाइम जोन्स को क्रॉस करके, इतना सारा टाइम ट्रैवल करके उनको ये तो नहीं पता कि पता नहीं एंटार्क्टिका अभी जैसा है बाद में वैसा ही होगा या नहीं होगा, बाद में ये जो आइस शीट्स या ये जो ग्लेशियर्स हैं ये कैसे मेल्ट होंगे नहीं होंगे। लेकिन हाँ, ये जो एक दिन का डिफरेंस था, ये जो इन्होंने आज एक्सपीरियंस किया बाय वॉकिंग एंड इन सब चीज़ों को देखकर, उसकी वजह से एक बहुत बड़ा डिफरेंस जो है वो बन चुका है। एंड कहीं ना कहीं ये जो बच्चे हैं उनकी लाइफ्स में भी जिन्होंने ये ट्रिप ली थी, जो इस एजुकेशनल ट्रिप पे गए थे, उनकी लाइफ में भी कहीं ना कहीं ये जो एक्सपीरियंस है वो रहेगा। तो तब जाके जब वो पॉलिसी मेकर्स बनेंगे, फ्यूचर में जाके जब वो कोई भी प्लान्स जो है उनको बनाएंगे, तो they will always take care इन सब चीज़ों को जो उन्होंने खुद देखी हैं, ताकि वो प्लानट को हार्म ना पहुंचाएं। सो यही थी इस chapter Journey to the End of the Earth की Summary. Journey to the End of the Earth, जहां हम देख सकते हैं अर्थ का एंड यानी कि एंटार्क्टिका का हमने देखा यहाँ पे example ends of the earth यानी कि वो जगहें जहाँ पे अभी तक कोई रह नहीं रहा, वो जगहें जहाँ पे एक्चुअली में विजिबल हो सकता है वो इम्पैक्ट जो हमें कभी नहीं विजिबल होगा जब हम अपने घर के अंदर बैठेंगे और ग्लोबल वार्मिंग, क्लाइमेटिक चेंज, इन सारी टर्म्स को सुनेंगे। वो हमारे दिमाग में कभी एक वैसा एक्सपीरियंस नहीं क्रिएट कर सकती जैसा इन जगहों पे जाके हमारे दिमाग में जो एक्सपीरियंस होगा वो क्रिएट होगा। सो, अगर मैं बात करूं इस चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की, तो वो भी इसी तरह से पूछे जा सकते हैं कि क्यों वो कहती हैं कि अर्थ का फ्यूचर, प्रेजेंट और पास्ट जानने के लिए एंटार्क्टिका जैसी जगह बेस्ट है, तो उसका मैं एक्सप्लेनेशन आपको दे ही चुकी हूँ। देन यहाँ पे एक और क्वेश्चन जो पूछा जा सकता है वो ये कि जियोफ ग्रीन को ऐसा क्यों लगा कि स्टूडेंट्स ऑन आइस प्रोग्राम के लिए बच्चे या हाई स्कूल स्टूडेंट्स ही बेस्ट हैं, ना कि रिटायर्ड सेलिब्रिटीज़। तो आपको यहाँ पे लिखना है कि किस तरह से उन्होंने सोचा कि ये जो बच्चे हैं क्योंकि आगे जाके पॉलिसीज़ बनाएंगे, प्लान्स बनाएंगे, सो ये सारी चीज़ों को, सारी इन्फॉर्मेशन को गैदर करके लेकर जाएंगे एंड ये ध्यान रख पाएंगे एंड बेटर अंडरस्टैंड कर पाएंगे हमारे प्लैनेट की नीड्स को। सो यही जो दो क्वेश्चंस हैं मैक्सिमम ये पूछे जाते हैं। हो सकता है इसमें से डायरेक्ट रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट आए, तो ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है चैप्टर एंड समरी तो मैंने आपको बता दी है। So that's all for this video. इस वीडियो में हमने करी आपके chapter Journey to the End of the Earth की Summary. Now until the next video, keep practicing, keep learning.